तो दोस्त, आज के इस video में बात करेंगे क्या grace mark लगने के बाद आप गवर्नमेंट सेक्टर में अप्लाई कर सकते हो या grace mark लगने के बाद आप गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब मिल सकती है, उसी के बारे में आज discuss करेंगे। तो दोस्तों मैं बता दूं आपको, कई बार क्या होता है कि अगर हम बीए कर रहे होते हैं, बीएससी कर रहे होते हैं, बीटेक कर रहे होते हैं, एमटेक कर रहे होते हैं, तो क्या होता है कि एक दो सब्जेक्ट में कहीं पे ग्रेस लग जाती है। तो ग्रेस लगने के बाद प्रॉब्लम क्या होती है कि जब आपको कहीं जॉब के लिए अप्लाई करना होता है तो वहाँ पे फिर एक बहुत बड़ा कन्फ्यूजन होता है कि गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब लगेगी कि नहीं लगेगी, प्राइवेट सेक्टर में जॉब लगेगी कि नहीं लगेगी। इसमें हम दोनों की बात करेंगे। तो दोस्त मैं बता दूं कि जैसे अगर फॉर सपोज मैं एक बीटेक का एग्जांपल ले लेता हूं कि आपने फर्स्ट ईयर में एग्ज़ाम दिया, second year, third year, final year में कोई भी एग्ज़ाम दिया, तो होता क्या है कि उसमें बैक लगती है। बैक लगने के बाद में अगर आपने एग्ज़ाम क्लियर किया, फॉर सपोज एक अगर आपकी बैक है और उसको आपने पास किया विद grace mark के साथ में, तो जब आप कभी प्राइवेट सेक्टर में जॉब के लिए अप्लाई करते हो, वो चाहे एक स्मॉल फर्म हो, एक स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन हो या कितना भी बड़ा ऑर्गेनाइजेशन हो, तो grace mark का उनके लिए कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है। मैं यहाँ पे जो गवर्नमेंटेड इंजीनियरिंग कंपनीज होती हैं, मैं उनकी बात नहीं कर रहा जो गेट वगैरह क्वालिफाई करने के बाद आप उस सेक्टर की जॉब करते हो। मैं एक प्राइवेट सेक्टर की बात कर रहा हूँ जो कि मल्टीनेशनल कंपनीज भी हो सकती है, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि आपके कितने नंबर का ग्रेस लगा हुआ है या आपके किस सब्जेक्ट में ग्रेस लगा हुआ है। तो वैसे ही दोस्तों मैं आपको बता दूं कि गवर्नमेंट सेक्टर में इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। कुछ एग्ज़ाम होते हैं या कुछ सेक्टर्स की जॉब होती हैं जहाँ पे आपके grace mark का फ़र्क पड़ता है। वैसे हैं बहुत सारी, तो मैं आपको यहाँ पे वो नाम नहीं बता सकता, आप गूगल कर सकते हो कि grace mark होने के बाद किन किन पब्लिक सेक्टर्स की जॉब आपको नहीं मिलने वाली हैं या grace mark के बाद आपको नहीं मिलेंगी। लेकिन ऐसा नहीं है कि अगर आपके सब्जेक्ट में grace mark लगा हुआ तो आपको government job नहीं मिल सकती, आप सारी government job से बाइकआउट हो जाते हो, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बहुत सारी ऐसी जॉब्स हैं जो जो grace mark लगने के बाद भी आपको मिल जाती हैं और प्राइवेट सेक्टर में उसका कोई भी मतलब नहीं बनता है। ईजिली आपको किसी भी प्रोफाइल के लिए जॉब आपको प्राइवेट सेक्टर में मिल जाती है। तो बस आज की video में इतना ही। video अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मेरा नाम है शुभम, मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like share and subscribe. Thank you so much for coming here.